Welcome guys, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं ऑल यूज ऑफ कैन, मतलब कैन के सभी यूजेस को। तो जितने भी 11 स्ट्रक्चर है, सबसे पहले मैं वो आप लोगों को दिखा देता हूं। देखिए कैन का मतलब होता है सकना, इससे हम Capacity, Power या ability, योग्यता, क्षमता और शक्ति दिखा सकते हैं कैन का यूज करके। ये एक मॉडल है। देखिए सेकंड स्ट्रक्चर है can have to plus verb की। थर्ड स्ट्रक्चर है ऑब्जेक्ट, उसके बाद can be, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव का स्ट्रक्चर है। देखिए फोर्थ स्ट्रक्चर है can be के साथ हम कोई अदर वर्ड या फिर कोई ऑब्जेक्ट रख देते हैं। और स्ट्रक्चर नंबर फिफ्थ है can have plus other words. अब देखिए कैन के साथ हम have had का यूज किस प्रकार से करते हैं ये भी आप लोगों को बताऊंगा। और देखिए can have had to का यूज किस प्रकार से किया जाता है ये भी इस वीडियो में आप लोग जानेंगे। इसी प्रकार से कांट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म के बारे में आप जानेंगे। Can't have been plus verb की थर्ड फॉर्म किस प्रकार से इसका सेंस आता है। Informal request के लिए कैन का यूज करते हैं। Can't have been plus other word, ये सभी कुछ इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो आप लोग देख रहे हैं डेली English फॉर ऑल, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखना। आज के बाद कैन आप लोगों को कभी भी परेशान नहीं कर पाएगा। देखिए सबसे पहले हम कैन की बात करते हैं, जिसका मतलब होता है सकना। स्ट्रक्चर आपके सामने है, सब्जेक्ट कैन, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। जैसे आप कहते हैं यू कैन हेल्प हर, मतलब कि आप उसकी मदद कर सकते हैं, आपके अंदर ये ability है या आपके अंदर ये पावर है कि आप उसकी मदद कर सकते हैं, ठीक है। I can speak English, मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ, मतलब कि मेरे पास ये ability है कि मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ। I can speak English. He can lift hundred K G, वो 100 किलो उठा सकता है, मतलब उसके अंदर इतनी क्षमता है कि वो 100 किलो वजन उठा सकता है। अब देखिए can have to का यूज करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, कुछ करना पड़ सकता है के सेंस में, ठीक है। जैसे you can have to go to the market, आपको मार्केट जाना पड़ सकता है, ठीक है, आपको मार्केट जाना पड़ सकता है। आप इस सेंटेंस को मे से बना सकते हैं, you may have to go to the market, या फिर you might have to go to the market. तो जहां पर भी जनरल पॉसिबिलिटी हो वहां पर हम can have to का यूज करते हैं। लेकिन जब हम मे का यूज करते हैं तो 50-50 यकीन है कि आपको पड़ सकता है जाना मार्केट, ठीक है। माइट से शायद ही आपको, शायद ही आपको मार्केट जाना पड़ सकता है, ये सेंस आता है माइट से, ठीक है। तो कैन का यूज हम जनरल पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं जो आमतौर पर हो ही जाता है, ठीक है। अब देखिए can be का यूज करते हैं, उसके बाद अदर वर्ड, जनरल पॉसिबिलिटी वो भी Present में दिखाने के लिए, जैसे कि अभी आपने देखा। अब देखिए वो पार्क में हो सकता है, he can be in the park, यहाँ कोई वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं आ रही है, ध्यान रखना। रामू बाजार में हो सकता है, Ramu can be in the market. वो नेता हो सकता है, किसी की तरफ इशारा करके बोला वो नेता हो सकता है, he can be a leader.
ऐसी संभावना है कि वो हो सकता है। अब देखिए ऑब्जेक्ट, उसके बाद can be, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, कुछ किया जा सकता है, ये पैसिव के सेंटेंस होते हैं। कमरों की सफाई की जा सकती है, तो the room can be cleaned, अब वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है। इस पत्थर को यहाँ से हटाया जा सकता है, this stone can be remove from here. उनके द्वारा यह कमरा पाँच मिनट में खाली किया जा सकता है, this room can be vacated by them in five minutes. तो ये सभी पैसिव के सेंटेंस है। वैकेट मतलब होता है कोई जगह या जॉब खाली करना किसी और लोग के लिए, मतलब किसी और आदमी के लिए जगह या जॉब को खाली करना, वैकेट कहते हैं, ठीक है। देखिए can have के साथ अदर वर्ड, कुछ पास हो सकता है, अब सेंस आएगा। He can have a bike, he can have a mobile, he can have a land, मतलब उसके पास मोबाइल हो सकता है, उसके पास जमीन हो सकती है, उसके पास नॉलेज हो सकता है, उसके पास टाइम हो सकता है, ही can have time, इस प्रकार से, ठीक है। इसी प्रकार से you can have knowledge, आपको ज्ञान हो सकता है, ठीक, संभावना है कुछ हो सकने की, पास हो सकने की। कैन, उसके बाद have had, उसके बाद अदर वर्ड, मतलब कि कुछ पास हो सकता था। अभी आपने देखा Present के लिए, अब ये Past के लिए कुछ पास हो सकता था। जैसे he can have had a bike, उसके पास एक बाइक हो सकती थी। You can have had knowledge, आपके पास ज्ञान हो सकता था। अब देखिए can have had to का यूज करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ कुछ करना पड़ सकता था। You can have had to go to the market, मतलब कि आपको मार्केट जाना पड़ सकता था। और इससे पहले आपने क्या देखा, can have to, आपको मार्केट जाना पड़ सकता है, वो Present के लिए था can have to, और can have had to है Past के लिए। तो इतना क्लियर है। अब देखिए कांट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ध्यान रखना जहां पर भी कांट हैव का यूज होगा वो हमेशा सेंटेंस नेगेटिव ही होगा, ठीक है। और इसमें हम अंदाजा लगाते हैं, गैस करते हैं, या पॉसिबिलिटी भी कह सकते हैं। जैसे he can't have drunk alcohol, वो शराब नहीं पी सकता है, ठीक है, ऐसे कह सकते हैं वो शराब नहीं पी सकता है। या फिर हम कहें उसने शराब नहीं पी होगी, he can't have drunk alcohol, उसने शराब नहीं पी होगी। ये हम गैस कर रहे हैं, अंदाजा लगा रहे हैं, क्योंकि वो इतना सही से बात कर रहा था कि तो लग ही नहीं रहा था कि उसने शराब पी होगी, ये सेंस है, ठीक है। देखिए अब कांट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म को मस्ट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का नेगेटिव मान सकते हैं। जैसे मस्ट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, कोई काम जरूर होगा के सेंस में पॉसिबिलिटी दिखाते हैं। जैसे उसने चाय बना ली होगी, ठीक है, या हम कहें उसने चाय ज़रूर बना ली होगी, तो हम कहते हैं she must have made tea. She must have, उसने चाय ज़रूर बना ली होगी, she must have made tea. लेकिन यहाँ पर भी हम गैस कर रहे हैं, ठीक है, गैस Present में, ये फ्यूचर का सेंटेंस नहीं है, ये हम Present में ही अंदाजा लगा रहे हैं उसने चाय बना ली होगी। तो हम मस्ट का यूज कर रहे हैं, मतलब कि उसने चाय जरूर बना ली होगी, ऐसा हम अंदाजा लगा रहे हैं। देखिए उसने चाय नहीं बनाई होगी, वो चाय नहीं बना सकती, ठीक है, ये सेंस आए तो हम यूज कर सकते हैं she must not have made tea, ठीक है, she must not have made tea, उसने चाय जरूर नहीं बनाई होगी, ये सेंस है। लेकिन आप साथ ही साथ कह सकते हैं, you can say, आप कह सकते हैं she can't have made tea, मतलब कि उसने चाय नहीं बनाई होगी या वो चाय नहीं बना सकती है, कि अभी तो वो यहाँ टीवी देख रही थी तो वो चाय नहीं बना सकती है, कोई काम नहीं हो सकता है, तब हम यूज़ करते हैं। किसकी जगह यूज़ करते हैं, जैसे कि मस्ट नॉट हैव, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, तो हम सीधा कांट हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं। इतना क्लियर हो गया, मस्ट नॉट हैव की जगह कांट हैव। तो देखिए can't have been plus verb की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव है, ये भी अंदाजा है, जैसे जैसे tea can't have been made by her, उसके द्वारा चाय नहीं बनाई गई होगी, ये वाला सेंस है, अंदाजा है। अब देखिए Informal request के लिए हम कैन का यूज़ करते हैं। Can I use your pen, मतलब कि यार दोस्त या अपनी फैमिली मेम्बर में किसी से या अपने से उम्र में छोटे जिनकी रिस्पेक्ट ना की जाए उनके साथ हम कैन का यूज़ कर लेते हैं। फैमिली में हम कैन का यूज़ कर लेते हैं फैमिली मेम्बर्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ, इस प्रकार से, ठीक है। लेकिन अगर कोई हमसे उम्र में बड़ा है या फिर हमसे कोई पद में बड़ा है तब हम कैन का यूज़ नहीं करते, हम मे का यूज़ कर सकते हैं। तो can I use your friend, आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर में से किसी को बोल सकते हैं क्या मैं आपका पेन यूज़ कर सकता हूँ, या अपने यार दोस्त से, ठीक है। Can I ask a question, क्या मैं एक सवाल पूछ सकता हूँ। अब देखिए कांट हैव बीन उसके बाद अदर वर्ड, इसका मतलब हो जाता है ये भी अंदाजा है लेकिन कोई चीज़ नहीं होगी, ऐसा सेंस आता है। जैसे he can't have been hungry, मतलब कि वो भूखा नहीं हो सकता है। उसने मान लीजिए किसी ने अभी अभी खाना खाया और कोई और आया और उसने बोला कि इसे खाना दे दो, ये भूखा हो सकता है, तो मैंने कहा कि नहीं नहीं इसने अभी अभी खाना खाया, he can't have been hungry, ये भूखा नहीं हो सकता है, ये या फिर ये भूखा नहीं होगा, गैस भी कर सकते हैं, ठीक है।
She can't have been in the office, वो ऑफिस में नहीं हो सकती है या वो ऑफिस में नहीं होगी, ये सेंस है। इसी प्रकार से they can't have been tired, वे थक नहीं सकते हैं। जैसे कि अभी अभी कुछ लोगों ने आराम किया और किसी ने बोला कि लगता है ये थके हुए हैं, अब वो काम कर रहे हैं, लगता है ये थके हुए हैं, तो मैं कहता हूँ कि they can't have been tired, मतलब कि वो थके नहीं हो सकते हैं, ये वो थके नहीं होंगे क्योंकि अभी तो उन्होंने आराम किया है, ठीक है। इस प्रकार से यूज़ करते हैं can't have been का। उसके बाद एक ऑब्जेक्ट रखते हैं या अदर वर्ड। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को सभी स्ट्रक्चर अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छे से आप लोगों ने इस वीडियो को समझा होगा और कैन के सभी यूजेस को अच्छे से समझ लिया होगा। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को सभी यूजेस कैन के बता दिए हैं। आप लोग अब कैन का किसी भी प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। सभी स्ट्रक्चर आप लोगों को मैं दिखा चुका हूँ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो में इतना ही। मैं इस वीडियो पे एम करता हूँ सिर्फ 1000 लाइक के, तो 1000 लाइक तो कर ही देना। Thanks for watching, take care, bye.